नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ स्तेश नैन मोर। Haryana सरकार ने जिले के अधिकारियों को लेकर नया फरमान जारी किया है, जिसमें सरकारी सख्ती साफ नजर आ रही है। सरकार की ओर से जारी किए गए नए आदेश के मुताबिक Haryana सरकार ने लॉ एंड ऑर्डर को लेकर जिले के अधिकारियों के लिए सख्त फैसला लिया है। सरकार की ओर से जारी नए आदेश के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर यानी डीसी, पुलिस अधीक्षक यानी SP और उपमंडल अधिकारी बिना बताए जिला नहीं छोड़ पाएंगे। इसके लिए उन्हें पूर्व में सूचित करना पड़ेगा। सिर्फ पहले स्वीकृत टूर को लेकर ही जिले से बाहर आ जा सकेंगे। इस दौरान उन्हें उनकी जगह पर कार्यभार देखने वाले अधिकारियों को इसकी पूर्व सूचना देनी होगी। सरकार की ये सख्ती लॉ एंड ऑर्डर को लेकर है। मुख्य सचिव की ओर से जारी निर्देशों के मुताबिक राज्य सरकार ने उत्तरदायित्वों में किसी भी प्रकार की कोताही को गंभीरता से लिया है और अधिकारियों को फिर इन निर्देशों की पालना सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है। किसी भी चूक के मामले में दोषी अधिकारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। Haryana सरकार के इस फैसले के पीछे की तीन बड़ी वजह मानी जा सकती हैं। पहली वजह, राज्य की बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर सरकार गंभीर हो गई है और दूसरी वजह, विधायक लगातार ये शिकायत कर रहे थे कि जिलों में अधिकारी नहीं रहते, इससे काम अटक जाते हैं। मुख्यमंत्री को शिकायतें मिल रही थी, अब इन शिकायतों पर गंभीरता से काम किया जा रहा है। तीसरी वजह, 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनावों को माना जा रहा है। Haryana के मुख्यमंत्री बजट पेश करने के बाद एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। सीएम अधिकारियों की पब्लिक डीलिंग के लिए ड्यूटी लगा चुके हैं। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को अब हर रोज यानी दो घंटे सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक लोगों की शिकायतें सुननी पड़ेंगी। इस दौरान सरकार की ओर से इन दो घंटों में कोई वीडियो कॉन्फ्रेंस या बैठक भी नहीं बुलाई जाएगी।
उन सब कठिनाइयों को दूर करने के लिए और वार लेवल पर प्रॉपर्टी आईडी है, इस प्रकार की सब समस्याओं का हल निकालने के लिए एक निर्देश दिए उनको। और ख़ास करके जो जनता को मिलने जुलने का समय है, मिलने जुलने के समय में भी कोई कटौती ना करें, प्रतिदिन दो घंटे जनता से मिलने का कार्यक्रम। और ये भी आज तय किया कि उन दो घंटों में कम से कम प्रदेश स्तर से जो भी वीडियो कॉन्फ्रेंस होती हैं वो बिल्कुल नहीं किया करेंगे।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं स्तेश नैन मोर। Haryana सरकार ने जिले के अधिकारियों को लेकर नया फरमान जारी किया है, जिसमें सरकारी सख्ती साफ नजर आ रही है। सरकार की ओर से जारी किए गए नए आदेश के मुताबिक Haryana सरकार ने लॉ एंड ऑर्डर को लेकर जिले के अधिकारियों के लिए सख्त फैसला लिया है। सरकार की ओर से जारी नए आदेश के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर यानी डीसी, पुलिस अधीक्षक यानी SP और उपमंडल अधिकारी बिना बताए जिला नहीं छोड़ पाएंगे। इसके लिए उन्हें पूर्व में सूचित करना पड़ेगा। सिर्फ पहले स्वीकृत टूर को लेकर ही जिले से बाहर आ जा सकेंगे। इस दौरान उन्हें उनकी जगह पर कार्यभार देखने वाले अधिकारियों को इसकी पूर्व सूचना देनी होगी। सरकार की ये सख्ती लॉ एंड ऑर्डर को लेकर है। मुख्य सचिव की ओर से जारी निर्देशों के मुताबिक राज्य सरकार ने उत्तरदायित्वों में किसी भी प्रकार की कोताही को गंभीरता से लिया है और अधिकारियों को फिर इन निर्देशों की पालना सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है। किसी भी चूक के मामले में दोषी अधिकारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। Haryana सरकार के इस फैसले के पीछे की तीन बड़ी वजह मानी जा सकती हैं। पहली वजह, राज्य की बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर सरकार गंभीर हो गई है और दूसरी वजह, विधायक लगातार ये शिकायत कर रहे थे कि जिलों में अधिकारी नहीं रहते, इससे काम अटक जाते हैं। मुख्यमंत्री को शिकायतें मिल रही थी, अब इन शिकायतों पर गंभीरता से काम किया जा रहा है। तीसरी वजह, 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनावों को माना जा रहा है। Haryana के मुख्यमंत्री बजट पेश करने के बाद एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। सीएम अधिकारियों की पब्लिक डीलिंग के लिए ड्यूटी लगा चुके हैं। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को अब हर रोज यानी दो घंटे सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक लोगों की शिकायतें सुननी पड़ेंगी। इस दौरान सरकार की ओर से इन दो घंटों में कोई वीडियो कॉन्फ्रेंस या बैठक भी नहीं बुलाई जाएगी।
उन सब कठिनाइयों को दूर करने के लिए और वार लेवल पर प्रॉपर्टी आईडी है, इस प्रकार की सब समस्याओं का हल निकालने के लिए एक निर्देश दिए उनको। और ख़ास करके जो जनता को मिलने जुलने का समय है, मिलने जुलने के समय में भी कोई कटौती ना करें, प्रतिदिन दो घंटे जनता से मिलने का कार्यक्रम। और ये भी आज तय किया कि उन दो घंटों में कम से कम प्रदेश स्तर से जो भी वीडियो कॉन्फ्रेंस होती हैं वो बिल्कुल नहीं किया करेंगे।